नमस्कार, जनभावना टाइम्स में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अंकिता। मराठा शासक छत्रपति शिवाजी के तेरहवें वंशज और पूर्व सांसद छत्रपति संभाजी राजे ने तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव से मुलाकात की है। मुख्यमंत्री कार्यालय के अनुसार कोल्हापुर रियासत के उत्तराधिकारी और स्वराज आंदोलन के कार्यकर्ता साहू महाराज के पोते ने मुख्यमंत्री केसीआर से शिष्टाचार मुलाकात की है। प्रगति भवन में kcr ने संभाजी राजे का शॉल और फूलों से स्वागत किया। cm kcr ने संभाजी राजे के लिए दोपहर के भोजन की मेजबानी की और कई मुद्दों पर चर्चा भी की। संभाजी राजे ने कम समय में तेलंगाना राज्य में हुए जनकल्याण और विकास के बारे में जानकारी ली, जिसकी वजह से तेलंगाना देश के लिए एक आदर्श के रूप में खड़ा हुआ है। वे किसानों, एससी, एसटी, बीसी और अल्पसंख्यकों सहित सभी वर्गों के लोगों को बड़ा कल्याण प्रदान करने के लिए तेलंगाना राज्य सरकार की तरफ से अपनाई जाने वाली ऑपरेशनल प्रोसीजर को जानने की उन्होंने इच्छा प्रकट की। संभाजी राजे ने इच्छा व्यक्त की कि तेलंगाना विकास मॉडल और कल्याणकारी योजनाओं को महाराष्ट्र में भी लागू किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि शानदार तेलंगाना विकास मॉडल को यहीं तक सीमित नहीं रखा जाना चाहिए, बल्कि महाराष्ट्र सहित अन्य सभी राज्यों में भी इसका विस्तार किया जाना चाहिए। विकास के मुद्दों के अलावा cm kcr और sambhaji raje ने देश में राजनीतिक स्थिति पर लंबी चर्चा की। तेलंगाना के मुख्यमंत्री kcr और पूर्व सांसद sambhaji raje ने कहा कि जनता के विकास और देश की अखंडता के लिए जन कल्याण के उद्देश्य से एक नया एजेंडा लोगों के सामने आना बहुत जरूरी है। इस मौके पर cm kcr और sambhaji raje ने शिवाजी महाराज से लेकर साहू महाराज तक देश के लिए की गई सेवाओं को याद किया। kcr ने कहा कि समानता और जन कल्याण की दिशा में उनका शासन देश के इतिहास में सुनहरे अक्षरों में रहेगा। चर्चा में मुख्यमंत्री kcr ने साफ किया कि उनकी प्रेरणा से तेलंगाना में बिना जाति और धर्म के भेदभाव के लोगों का शासन चलता रहेगा। इस खबर पर आपकी क्या राय है जरूर बताइए। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.thejbt.com को लॉगिन कर सकते हैं। नमस्कार।